Hello everyone and welcome to DSGuruji. Rajasthan police constable, patwari और हाईकोर्ट ग्रुप डी के एग्जामिनेशंस के लिए राजस्थान GK स्पेशल क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे राजस्थान Art and Culture के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके आगामी एग्जामिनेशंस के लिए अति संभावित है। इन क्वेश्चंस का पीडीएफ आप हमारे वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.dsguruji.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। राजस्थान GK के Art and Culture के ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो एग्जामिनेशंस में डायरेक्टली पूछे गए हैं। तो जानते हैं Art and Culture के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, किस ऐतिहासिक ग्रंथ में पोमचा के बंधेज का वर्णन है? दोस्तों पोमचा का बंधेज बहुत ज़्यादा फेमस है राजस्थान में और इस बंधेज का वर्णन किया गया था पद्मावत में, जो लिखी गई थी मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा, जिसमें पद्मावती का वर्णन मिलता है। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। मायड़ भाषा दिवस मनाया जाता है। दोस्तों मायड़ भाषा दिवस 21 फरवरी को मनाया जाता है। दोहे के लेखक कौन है? दोहे से जुड़े, कथन से जुड़े या वाक्य से जुड़े प्रश्न एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं कि ये कथन किसका है, ये किसके बारे में कहा गया है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। कम से कम एक या दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो एग्जामिनेशन में से आते हैं। दोहा है, लाऊं पे सिर लाज हूँ सदा कहाँ उदास, गणवे ताऊं तुझे गुण पाऊं वीर प्रकाश। अब दोस्तों ये दोहा लिखा गया है सूर्यमल मिश्रण के द्वारा। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न दोहे के रचयिता कौन है? दोहा है, इलान देणी आपणी हाल रिया हुल राय, पूत सिखावे पाल ने मरण बढ़ाई माए। अब ये दोहा लिखा है सूर्यमल मिश्रण जी के द्वारा। सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। पराई प्यास का सफर और एक गधे की जन्म कुंडली, ये किसने लिखा है? ये बहुत चर्चित विषय रहे हैं और ये लिखा है डॉक्टर आलम शाह खान ने। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। राजस्थान की अर्थव्यवस्था में लगभग कितने प्रतिशत योगदान सेवा आधारित क्षेत्र का है? तो दोस्तों वो है 48% योगदान सेवा आधारित क्षेत्र का है राजस्थान की अर्थव्यवस्था में। अगला प्रश्न है, बांधनी के कागज किस लिपि से संबंधित है? ये प्रश्न पहले भी एग्जामिनेशन में आ चुका है और इसमें अंकात्मक लिपि तो है ही, लेकिन ये अंकात्मक लिपि है अंकात्मक सांकेतिक लिपि, तो ये थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, इन पंक्तियों का संबंध निम्न में से किससे है? देखिए पंक्तियां हैं, सोने सूरज आगियो दीठी बाध लिया, मुर्धर लेवे वारणा भर भर आंखड़िया, आप रमे किण मोद में रवि पे रे तीखे ताप, जोड़ी से तोड़ी भली लुआ किसरे न्याव। दोस्तों ये पंक्तियां संबंधित हैं चंद्र सिंह से, ध्यान रखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न है, 561 छंदों के डिंगल पर्यायवाची कोश, इसका नाम है अभिधान माला और अवधान माला, इसकी रचना किसने की है? तो दोस्तों इसकी रचना की गई है उदयराम बारहट के द्वारा। सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखनी इसमें कितने छंद हैं, तो टोटल छंदों की संख्या है 561। ये एक डिंगल पर्यायवाची कोश है। इसका एक्चुअल नाम अभिधान माला है, लेकिन इसको अवधान माला भी कहा जाता है। फोर्थ ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सत्य कथन को अपने को छांटना है। बांसवाड़ा के ठीकरिया गांव में वर्षा से शादी, वर्षों से शादी के बाद फिर शादी की अनूठी परंपरा चल रही है, एकदम सही है। टमाटर की राड़ बांसवाड़ा की प्रसिद्ध है, इसमें टमाटरों से होली खेली जाती है, ये भी सही है। ओबेरी कस्बे जो बांसवाड़ा में पड़ता है कि फूतरा प्रथा शौर्य व साहस की संवाहक है, ये भी सारे ही कथन इसमें सही है। हिंदी एवं राजस्थानी दोनों ही भाषाओं का पहला महाकाव्य कौन सा था? तो दोस्तों हिंदी एवं प्राचीन राजस्थानी दोनों ही भाषाओं का पहला महाकाव्य था पृथ्वीराज रासो। अब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न है, किसने लिखा आतो सुरगा ने शरमावे इन पर देव रमण ने आवे धरती धोरारी? बहुत ही फेमस कृति है, बहुत ही अच्छी कृति है और ये लिखा गया था कन्हैयालाल सेठिया के द्वारा। थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। रिपोर्ताज विधा को समृद्ध करने वाले रचनाकारों में निम्न में से कौन शामिल नहीं है? दोस्तों रिपोर्ताज विधा से जुड़ा एग्जामिनेशन में क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। इसमें इन्होंने जिन्होंने इसको फेमस किया वो है गोपाल दास, सत्यनारायण और सूर्यकरण पारिक, इन्होंने इसमें लिखे हैं बहुत, और दीप्ति कुलश्रेष्ठ इससे संबंधित नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। रिपोर्ताज विधा में सबसे अधिक स्मरणीय काम जिन्होंने किया है वो है गोपाल दास। रिपोर्ताज विधा से संबंधित असम्मिलित युग्म को बताना है। गोपाल दास, मोहे बिरसत नहीं, एकदम सही है। भगवान दास केला, मेरी सर्वोदय यात्रा और नंद भारद्वाज संवाद निरंतर, असम्मिलित युग्म है इसमें फोर्थ ऑप्शन। अगला अपना प्रश्न है, मुगल बादशाह अपनी विजयों में से आदि के लिए राठौड़ों की एक लाख तलवारों के आसान मंद है, ये कथन कहा है? दोस्तों ये कथन कर्नल टोड ने कहा है, जिसमें ऐसा माना गया है कि मुगल बादशाह अपनी विजयों में से आदि के लिए राठौड़ों की एक लाख तलवारों के आसानबंद है। थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, आओ सेतु बांधे कृति किसकी रचना है जिसके लिए लेखक लेखिका को राजस्थान साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया है? तो दोस्तों लेखिक लेखक है इसके शांति राजपाल और ये ऐसी कृति है जिसके लिए इनको राजस्थान साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है, राजस्थानी भाषा के विद्वान एवं राजस्थानी में रामायण के रचयिता कौन है? तो दोस्तों उनका नाम है संत हनुमंत किंकर, जो राजस्थानी भाषा के विद्वान होने के साथ साथ इन्होंने राजस्थानी में रामायण की रचना की। अगला प्रश्न है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म 1883 में कहाँ हुआ था? दोस्तों राजस्थान के कवि हैं ये, राजस्थान के लेखक हैं और इनका जन्म हुआ था jaipur में। थर्ड सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, उर्दू साहित्य में कमर वादेही के नाम से प्रसिद्ध मोहम्मद अयूब खां का जन्म 1887 में कहाँ हुआ? दोस्तों कमर वादेही के नाम से प्रसिद्ध व्यक्ति का नाम है मोहम्मद अयूब खां और इनका जन्म हुआ था jaipur में। थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है the theory of force Hindu polity की रचना किसने की? दोस्तों इसकी रचना की गई थी नगेंद्र सिंह के द्वारा। कौन सा साहित्यकार राजस्थान का शरत एवं राजस्थानी का दधीची कहा जाता है? तो दोस्तों वो साहित्यकार हैं पंडित मुरलीधर व्यास, जिनको राजस्थान का शरत एवं राजस्थानी का दधीची कहा जाता है। श्री तिलक गिताई को किस क्षेत्र में योगदान के लिए पद्मश्री सम्मान 2017 से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों उनका योगदान रहा था कला एवं पेंटिंग के क्षेत्र से। क्वेश्चन एग्जामिनेशन में ऐसे भी पूछा जा सकता है तिलक गिताई किस क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों वो आर्ट के क्षेत्र से संबंधित है, पेंटिंग के क्षेत्र से संबंधित है। सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है राजस्थान चारण साहित्य एवं ऐतिहासिक सर्वे ग्रंथ के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसके लेखक है doctor L P Tessitore. First option इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है किस ग्रंथ में 1000 ईस्वी के आसपास की राजस्थान की सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति के बारे में जानकारी मिलती है? ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसका करेक्ट आंसर होगा तारीखुल हिंद। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। हरजस में स्मरण किया जाता है, हरजस में रामकृष्ण का स्मरण किया गया है। अगला प्रश्न है ब्रिटेन के राजकुमार प्रिंस ऑफ वेल्स की 2022 की भारत 1922 की भारत यात्रा का वर्णन स्ट्रेंडरी ने किस ग्रंथ में किया है? ये वही ग्रंथ है जिसमें jaipur का नाम पिंक सिटी मिलता है। तो दोस्तों वो ग्रंथ है रॉयल टाउन ऑफ इंडिया, जिसमें ब्रिटेन के राजकुमार प्रिंस ऑफ वेल्स की 1922 की यात्रा का वर्णन मिलता है। इसका वर्णन किया है स्टेंड्री ने। ग्रंथ का नाम रॉयल टाउन ऑफ इंडिया है और इसी में राजस्थान का नाम, राजस्थान के jaipur का नाम पिंक सिटी मिलता है। ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों ये थे राजस्थान GK के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much, thanks for watching.